हाई दोस्तों आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका सीरियल ससुराल सिमर का टू की कहानी में अब बड़ा ट्विस्ट आने वाला है अब सिमर पूरी तरीके से बदली बदली दिखाई दे रही है अब से कुछ देर पहने ही जो प्रोमो सामने आया है उसमें सिमर का अंदाज अब पहले जैसा हो गया है सिमर ने अब शादी शुदा जिन्दगी से निकल कर अपनी पुरानी जिन्दगी में वापसी कर ली है सिमर अब पूरी तरीके से आरफ को भुलाने की कोशिश करती दिखाई दे रही है दरसल जब आरफ परिशान होकर सिमर को फोन करता है तो सिमर आरफ का फोन तक नहीं उठाती है यहां तक कि आखरी बार सिमर ने आरफ से मुलाकात करके यह कहा कि अब उसे अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ना चाहिए और वो अब अपनी नई जिन्दगी में कदम रखने जा रही है अब वो पुराने चीजों को भुलाने की कोशिश कर रही है हालकि अभी तक आरफ इन तमाम चीजों से निकल नहीं पा रहा आरफ लाग कोशिशे कर रहा है सिमर को भुलाने की लेकिन उसे सिमर की याद सताए जा रही है वो अपने परिवार के साथ होकर भी अकेला महसूस कर रहा है सिमर को वो बहुत याद कर रहा है पर सिमर अब अपनी पुरानी जिंदगी से निकल कर आगे बढ़ रही है अपने सपनों को साकार करने के लिए अब वो अपना भविश्य म्यूजिक इंडस्ट्री में बनाना चाहती है और इसी बीच अब एक नई एंट्री होने वाली है हाला कि इस नई एंट्री का क्या किरदार होगा कैसा रोल होगा ये फिलहाल कुछ खास नहीं पता चला है लेकिन जो जानकारी मिल रही है उसके मताबिक ये नई एंट्री कंपोजर के तौर पर होगी जो की सिमर की हर मुश्किल में मदद करती नजर आएगी बहराल अब देखना काफी जादा दल्चस्प होगा क्या इस नई एंट्री के आने से सिमर आराव और इस नई एंट्री के बीच ट्रैंगुलर लव स्टोरी बनती दिखाई देगी कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो कपेश चाहिए